अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। तो ये है चौथी जमात का EVS का सबक नंबर तीन, PANI KI ZAKHIRA ANDOZI, यानी पानी को किस तरह से जमा किया जाए। आइए ये करके देखें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे कि अपने आंगन में एक पत्थर और मिट्टी का, यानी पत्थर का एक टीला जैसा बनाइए और उसमें मिट्टी का एक टीला बनाइए। इस टीले पर झारी से इस तरह पानी डालिए जैसे इस पर बारिश हो रही हो। आप ये तस्वीर देख के समझ जाएंगे ये लड़की जो कर रही है और जिस टीले पे ये पानी डाल रही है, बिल्कुल ऐसा ही आपको करना है। तो ये ज़ैल के नुकात के मुताबिक मुशाहिदा कीजिए कि पानी टीले पर से किस तरह बहता है। पहला है कि पानी कहाँ से कहाँ बहता है, ठीक है। जब आप डालोगे तो पानी किस तरफ को जा रहा है वो ध्यान दीजिए। ज्यादा ढलवान पर पानी किस तरह बहता है, कम ढलवान पर पानी किस तरह बहता है, जहां पत्थरों की वजह से रुकावट हो वहां क्या होता है, किस हिस्से में तालाब बनता है, पानी बहने का रुख कब बदलता है। दूसरा है यहाँ के कि अब टीले पर पानी डालना बंद कर दीजिए और ज़ैल के नुकात के तहत दोबारा मुशाहिदा कीजिए। अब आप पानी डालना रोक लीजिए और देखिए क्या हो रहा है। पहला है कि पानी डालना बंद करते ही टीला फौरन क्यों सूख गया, गीले टीले को सूखने के लिए कितना वक्त लगा, टीले का कौन सा हिस्सा जल्दी सूख गया, किस हिस्से को सूखने में देर लगी, सूखने में वक्त लगने की क्या वजह है। अब आप समझ गए होंगे कि बारिश होने पर कुछ पानी जमीन पर से बह जाता है और कुछ पानी जमीन में ही जज्ब हो जाता है। हमको तमाम पानी बारिश से ही मिलता है। बारिश तीन से चार महीने तक होती है। हमारे साथ साथ तमाम दूसरे जानदार साल भर ये पानी इस्तेमाल करते हैं। अगर पानी ज़ख़ीरा करके ना रखा जाए तो साल भर के लिए पानी का नाकाफ़ी होगा, इसलिए पानी का ज़ख़ीरा अंदोज़ी ज़रूरी है। पानी का इस्तेमाल किफ़ायत शौरी से किया जाता है। आइए पानी के ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मुख्तलिफ तरीके देखें। पानी के कदीम ज़ख़ीरे, यानी पुराने ज़माने में किस तरह से वो इस्तेमाल होते थे, किस तरह पानी को बचाया जाता था, जमा किया जाता था। तो देखते हैं कि पुराने ज़माने में हमारे मुल्क में पानी की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के कई तरीके थे। अब इनका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, लेकिन इनके आसार अक्सर हमें दिखाई देते हैं। इनमें से कई तो बहुत खूबसूरत हैं और कई ज़ख़ायर का पानी तो कभी सूखता ही नहीं है। सबसे पहले हम बात करेंगे कुएं की। बारिश का कुछ पानी ज़मीन में जज्ब हो जाता है, उसे हासिल करने के लिए कुआं खोदा जाता है। अब यहाँ पे किले पर वाक़ तालाब और टंकियां यहाँ पर देखेंगे आप। माजी में, अब यहाँ पे हम इसके बारे में पढ़ेंगे कि माजी में लोग किलों में रहते थे और उन्हें पानी की ज़रूरत होती थी। किले पर तालाब होते थे, इसी के साथ पत्थर काटकर पानी की टंकी बनाई जाती थी। जैसे यहाँ पर देखो पत्थरों की किस तरह से बनी हुई है। अब शिवनेरी किले पर वाक़ तालाब, ये तालाब आप देख रहे हो। तीसरे पे है कि छोटा कुआं। पीने के पानी के लिए पहले जमाने में छोटे कुएं खोदे जाते थे, इनका मुहित कम होता था। रस्सी से बर्तन यानी डोल को बांध कर कुएं में डालकर पानी निकाला जाता था। अब यहाँ पे जिला सांगली में आठ आटपाड़ी नाम का एक गांव है। पहले इस गांव के हर बाड़े में छोटा कुआं होता था जिसमें साल भर पानी रहता था। अब इस गांव में नल के जरिए पानी पहुंचाया जा रहा है। इसके बाद छोटे कुओं का इस्तेमाल बंद हो गया, वो बंद कर दिए गए हैं। अब इस गांव में बहुत कम कुएं बाकी रह गए हैं। कई गांव में ऐसा भी होता है जैसे कि नदी और बंद। नदी का पानी रोकने के लिए नदी पर पत्थर और पानी के मिट्टी और मिट्टी के बंद और पुश्ते तामीर किए जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हो नदी पर तामीर पुश्ते। तो यहाँ पर पांचवी तस्वीर में हम देखेंगे कि पुराने तालाब, ऐसे इलाके जहाँ बारिश कम होती है और बड़ी नदियां नहीं होती, वहाँ तालाब बनाए जाते हैं। तालाब बनाने में ज्यादातर पत्थर और चूना इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे देखेंगे छठे में कि पुराने हौज कैसे होते थे। पुराने हौज देखो ये है, ये भी हौज है तालाब जैसा। और पुराने हौज पहले जमाने में पानी जखीरा करने के लिए हौज बनाए जाते थे। खास तौर पर पुराने जमाने के बड़े शहरों में ऐसे हौज हैं। इनमें से कुछ हौज आज भी इस्तेमाल में हैं। आपके इर्द गिर्द पानी जखीरा करने का कोई पुराना तरीका इंतजाम हो तो उसे तलाश कीजिए। अब औरंगाबाद शहर में वाकई एक हौज देखिए आप इस तस्वीर में। क्या करेंगे भला? नाजनीन और सोहेल के घर में नल से पानी आता है। जैसे कि आज हमारे घर में भी नल से ही पानी आता है ना, तो जिसकी वजह से अब पुराने जमाने से इस्तेमाल होने वाले छोटे कुएं का पानी इस्तेमाल नहीं हो रहा है। इस वजह से दादी बहुत नाराज हो गई हैं। नाजनीन और सोहेल छोटे कुएं का पानी किस लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, आप ही बताइए वो क्या करें। तो ये बात तो सही है। देखिए अगर पानी का इस्तेमाल हम पेड़ पौधों में कर सकते हैं, खेती बाड़ी में कर सकते हैं, कुछ लोग घर ही में आंगन में कुछ पेड़ पौधे उगाते हैं ना, तो वो पानी को उनमें इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इस तरह से पानी का इस्तेमाल हो जाएगा। ये तस्वीर आप देखिए, पानी जखीरा करने के लिए नए तरीकों में से सबसे अहम तरीका बंद है। ये बंद बांध दिया जाता है ना पानी के आसपास, देखो इस तरह से बंद बांधा गया है। इसकी वजह से बहुत ज्यादा पानी जखीरा किया जा सकता है। ज्यादा पानी मिलने से ज्यादा फसलें हासिल होने लगी हैं, शहर वसी होने लगे हैं, कारखाने बनने लगे हैं और बिजली की पैदावार मुमकिन हो सकी। महाराष्ट्र में जायकवाड़ी, कोयना, उजनी, यलदरी जैसे कई बड़े बंद हैं। ये बंद असल में कहाँ वाक़ है, ये तलाश करने के लिए अपनी दरसी किताब में दिए हुए रियासत के तब्बी नक्शे का मुताला कीजिए। दो में हम देखेंगे बोरवेल। अब बोरवेल की मालूमात करेंगे कि जमीन का पानी इस्तेमाल करने के लिए बड़े कुएं या छोटे कुएं खोदे जाते थे, लेकिन इस तरह जमीन गहराई में पाया जाने वाला पानी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता था। बिजली का इस्तेमाल शुरू होने के बाद से बिजली की मदद से चलने वाले पंप के जरिए बहुत ज्यादा गहराई में पाया जाने वाला पानी भी निकालना मुमकिन हो गया है, इसलिए बोरवेल खोदे जाने लगे हैं। ये बहुत गहरे होते हैं, लेकिन इसका मुहित बहुत कम होता है, यानी जो है उसकी चौड़ान कम होती है और पानी हम आराम से लेते जाएंगे, पानी हमें बार बार मिलता रहेगा। आइए दिमाग पर जोर दें। पहला है कि आप जहाँ रहते हैं वहाँ पा, का पानी जो ज़ख़ीरा करने का कोई पुराना तरीका कार है तो उसकी मालूमात हासिल कीजिए और गौर कीजिए कि अब ये पानी किस तरह इस्तेमाल में लाया जा सकता है। दूसरा है कि नदी बंद, कुआँ, तालाब वगैरह में पानी कहाँ से आता है। तो ये देखिए, यहाँ जो पहला पूछा जा रहा है ना कि कोई पुराने तरीके कार का जो पानी ज़ख़ीरा करने का, तो जैसे अब हमारे जैसे आसपास हम कई बंगले हैं तो उनके घरों के अंदर कुएं हैं और उन लोगों ने वो आज तक उसे बंद नहीं किया क्योंकि वो लोग वही पानी आज तक यूज़ करते हैं। उन्हें लगता है कि वो पानी ज़्यादा बेहतर है और हमें नल वगैरह की ज़रूरत नहीं। यानी कि उन लोग ने उसी में ही ऐसा सिस्टम लगा दिया है कि वो नल के ज़रिए कुएं का पानी ही इस्तेमाल करते हैं। तो आज भी हमारे यहाँ आसपास मुझे दिखाई देता है, तो आपके आसपास हो तो इसे बताइए। अब सबील क्या होता है? देखिए, इस तरह से मटकों में पानी भर भर के रखते हैं ना, मुहर्रम में देखो आप लोग को याद होगा, मुहर्रम में जगह जगह पानी के मटके भर के रख दिए जाते हैं और मुस्लिम एरियो में खासकर ऐसे मटकों को भर के रखा जाता है कि आने जाने वाले लोग जो हैं वो प्यासे ना रहे, वो पानी पी ले, उन्हें आसानी से पानी दस्तयाब हो जाए। तो ये इसे सबील को क्या कहते हैं? आबदार खाना। तो रास्ता चलने वाले लोगों को पीने का पानी मुहैया करने के लिए कई मकामात पर पानी के रंजन यानी मटके वगैरह रखे जाते हैं, इसे सबील कहते हैं। पानी मुहैया कराने के कोई पैसे नहीं लिए जाते। कई लोग या तंजीमें अपने तौर पर सबील का इंतज़ाम करती हैं। इस तरह कई लोगों को पीने का पानी दस्तयाब हो जाता है। ख़ास तौर पर मौसम गर्मा में इसका खूब इस्तेमाल होता है। क्या आप जानते हैं छत्रपति शिवाजी महाराज ने किला तामीर करने के लिए दर्ज ज़ैल हिदायतें जारी की थी। चलिए देखते हैं उन्होंने क्या क्या हिदायतें दी थी कि पानी की मौजूदगी देखकर ही किला तामीर किया जाए। यानी अगर किला बनाना है तो पहले क्या देखना है, पानी है कि नहीं। अगर वहां पानी ना हो और किला बनाना जरूरी हो तो चट्टाने तोड़कर तालाब बनाए जाएं। पहले पानी का बंदोबस्त करो। किला पर चश्मा भी है, किसी तरह इसका पानी जरूरत पूरी कर देगा ये सोचकर मुतमईन ना हो। यानी चश्मे जो झरने बहते हैं ना, वो देखकर आप ये मत सोचो कि ये पानी हमेशा इस तरह से झरनों के जरिए मिलते रहेंगे। ये तो कभी भी सूख जाते हैं ना, बारिश में ही ज्यादातर वो होते हैं। इसके लिए इस जगह पानी के जखीरे के लिए दो चार तालाब तामीर करें, इनका पानी खत्म ना होने दे। किले का पानी बहुत एहतियात से इस्तेमाल करें। देखा बच्चों, आपने इतनी अच्छी अच्छी बातें हमारे शिवाजी महाराज ने पहले ही बता दी थी और वो आज तक के जो उनके बनाए हुए कुएं वगैरह है ना, तालाब वगैरह, वो आज भी हम यूज कर लेते हैं जो आसपास उनके हो रहते हैं लोग। हमने क्या सीखा? पहला सीखा कि पानी ज़ख़ीरा करने की क्या रिवायती तरीके थे, पानी ज़ख़ीरा करने की मौजूदा तरीके हमने बोरवेल वगैरह के बारे में जाना, पानी का किफ़ायत शौरी से इस्तेमाल भी हमने सीख लिया कि किस तरह से इसको पानी को किफ़ायत से यूज़ करना चाहिए, उसे हमेशा जहन में रखें।
पानी कुदरती दौलत है, इसका इस्तेमाल तमाम जानदार करते हैं, हमें इसका ख्याल रखकर पानी इस्तेमाल करना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पे पानी की एहतियात, हर जगह पे पानी की किल्लत और तकलीफ होती ही होती है। आप भी जहाँ कहीं रहते होंगे, कुछ ना कुछ तो पानी की तकलीफ आपके पास भी होगी। तो देखिए, पानी को बचाइए और एक दूसरे भाई बहनों पर ये नज़र रखिए कि बेजा पानी का इस्तेमाल ना करें और पानी के कम से कम इस्तेमाल में अपना काम कर लें। ठीक है बच्चों तो चलिए सबक खत्म हो चुका है, हमने पढ़ के सब कुछ जाना समझा और चलिए मश्क कर लेते हैं, यानी यहाँ पर उसके सवाल जवाब भी हल कर लेते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पर पेन ले लेती हूँ और आपको इससे अंडरलाइन करूंगी तो आप इसका नोट कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर जो है सबक है चार, ये EVS का पार्ट वन है, ये चौथी जमात का EVS है, सबक चार, पीने का पानी, है ना। तो ये पीने का पानी को हम लोग किस तरह से सेव कर सकते हैं, तो यहाँ पर मुख्तसर जवाब लिखने को कहा रहा है। पहला है पानी का ज़ख़ीरा करना क्यों ज़रूरी है, तो जवाब है अगर पानी का ज़ख़ीरा करके ना रखा जाए तो साल भर के लिए पानी नाकाफ़ी होगा, इसलिए पानी का ज़ख़ीरा अंदोज़ी ज़रूरी है। इस्तेमाल किफ़ायत शौरी से किया जाए, यानी किफ़ायत से इसे बचा बचा के इस्तेमाल कीजिए। तो आइए पानी के ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मुख्तलिफ तरीके देखते हैं क्या क्या है। कुआं है, तालाब, टंकियाँ, छोटा कुआं, नदी, बंद और हौज़ वगैरह। अब हम लोग घर में देखिए कैसे हम लोग घर में जो पानी को हम लोग कैसे बचाते हैं, मटकों में भर के रख लेते हैं, बॉटलों में भर के फ्रिज में रख देते हैं और छोटे छोटे मटके, हंडे ऐसे होते हैं ना, स्टील के, पीतल के, किसी किसी के आप लोग के घरों में होंगे, देखिए आप लोग वो सब भी भर के रखते हो पानी की। इस तरह से किफ़ायत शौरी करते हैं, हम उसे ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते हैं। दूसरा सवाल है कि रिवायती तरीके से घर में पानी का ज़ख़ीरा किस तरह किया जाता होगा, यानी पहले लोग कैसे इस्तेमाल को करते थे पानी को ज़ख़ीरा अंदोज़ी। तो पहले ज़माने में पानी ज़ख़ीरा करने के लिए हौज़ बनाए जाते थे। ख़ास तौर पर पुराने ज़माने के बड़े शहरों में ऐसे हौज़ हैं, इनमें से कुछ हौज़ आज भी इस्तेमाल में हैं। तो ये आप तस्वीर देखिए, इस तरह से ये बनते थे। तीसरा है सवाल कि बंद कहाँ तामीर किए जाते हैं। तो तीसरे का जवाब है यहाँ पर कि नदी का पानी रोकने के लिए नदी पर पत्थर और मिट्टी के बंद और पुश्ते तामीर किए जाते हैं। चौथा सवाल है कि पानी का इस्तेमाल करते वक्त किस बात का ख्याल रखना जरूरी है। तो चौथे पे हम देखेंगे सवाल है का जवाब है कि पानी का इस्तेमाल करते वक्त पानी की किफ़ायत शौरी का ख्याल रखना जरूरी है। अब यहाँ पे पांचवा और आखिरी सवाल है कि पानी की आलूदगी से क्या मुराद है। पानी की आलूदगी तो यहाँ पर है कि पानी कुदरती दौलत है, इसका इस्तेमाल तमाम जानदार करते हैं। हमें पानी को साफ सुथरा रखना भी ज़रूरी है। पानी को हमेशा ढक कर ही रखें। नदियों में बर्तन, कपड़े या जानवरों को नहलाना नहीं चाहिए। इस वजह से पानी आलूदा हो जाता है और पीने लायक नहीं रहेगा, तो इसे बचाना ज़रूरी है, ऐसा ना करें। तो यहाँ पे बे में सवाल है कि गौर कीजिए कि जिन इलाकों में पानी की किल्लत होती है वहाँ पानी का ज़ख़ीरा किस तरह करेंगे, आप इसके लिए क्या राय दे सकते हैं? तो मेरी यहाँ पे राय है कि जहाँ पानी की किल्लत होती है वहाँ घरों में टंकियाँ भरकर रखा जाता है, है ना। आपके यहाँ भी रखते हैं ना? मैं अपने यहाँ ऐसे ही टंकियाँ भर के रखती हूँ। हर घर में पीने का पानी अलायदा से भरकर जमा किया जाता है और इसी पानी को पकाने में भी इस्तेमाल किया जाता है और बच्चों को भी सिखाया जाता है कि वो पानी का इस्तेमाल कम से कम करें। अगला सवाल जीम का है कि पानी किफ़ायत शौरी से इस्तेमाल करने के लिए आप कौन सी अच्छी आदतें अपना सकते हैं? तो जवाब है यहाँ पे कि पानी को किफ़ायत से इस्तेमाल करना अक्लमंदी कहलाता है। घर के हर फर्द यानी हर इंसान को इसका एहतमाम करना ज़रूरी है। गिलास में उतना ही पानी भरे जितनी प्यास लगी हो, बेजा पानी का इस्तेमाल ना करें। यानी बिना वजह भर के ले लिया आपने और आधा पिया आधा फेंक दिया, ऐसा बिल्कुल भी मत आदत बनाइए। और अपने छोटे भाई बहनों को भी नज़र रखा करिए। बाथरूम में ज़्यादा देर ना रहें, क्योंकि जितना देर नहाने में वक्त लगेगा आप पानी फेंकते ही बैठोगे ना, तो जल्दी से जल्दी बाथरूम से बाहर निकल जाया करिए। मैं भी अपने बच्चों को बार बार बोलती हूँ, चलिए बाहर निकलिए जल्दी, बहुत हो गया। <laughs> तो चलिए आगे देखते हैं कि अनाज या सब्जी धोने के बाद पानी को गमलों में डालिए या आंगन की सफाई में इस्तेमाल करें। पानी को हमेशा ढक कर ही रखें। तो बच्चों यहाँ पर हमारे सवाल जवाब भी पूरे हो गए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे लगे होंगे और समझ में आए होंगे। अच्छे लगे तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक दीजिए। आपके लाइक देने से मुझे बहुत हौसला मिलता है। और अपने Urdu medium के बहुत सारे दोस्तों में शेयर करो बच्चों, ताकि उन्हें कोई डाइजेस्ट ना खरीदना पड़े और मेरे बताए हुए सवाल जवाब से वो घर बैठे आसानी से कामयाबी हासिल कर सकते हैं। इस सबक के मुतालिक आपके जहन में कोई डाउट आता है ना, तो मेरे चैनल पे कमेंट करिए, मैं इंशाल्लाह ज़रूर जवाब दूंगी। तो बच्चों मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।